Good evening to all of you. मैं अतुल कुमार शर्मा आप सभी का अपने YouTube channel free chemistry by Sharma ji पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। ऐसे सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करेंगे ताकि मेरे द्वारा अपलोड की जाने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सभी के लिए सबसे पहले प्राप्त हो सके। स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं अपने इस लेक्चर में, वो पॉइंट है संभवन ऊष्मा। संभवन ऊष्मा को heat of formation भी कहते हैं, अर्थात इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है और वह नाम है विचरण ऊष्मा। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि संभवन ऊष्मा को विचरण ऊष्मा भी कहते हैं। इसका एक नाम और भी हो सकता है, चूँकि इंग्लिश में इसको heat of formation बोलते हैं, अर्थात इसको निर्माण की ऊष्मा भी कह सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे संभवन ऊष्मा के अन्य नाम क्या हैं, तो विचरण ऊष्मा और दूसरा heat of formation यानी निर्माण की ऊष्मा। आप देख रहे हैं मैंने डिफिनीशन को लिख रखा है। क्या डिफिनीशन है? डिफिनीशन है निश्चित ताप पर, ताप कैसा होना चाहिए? निश्चित होना चाहिए। निश्चित ताप पर किसी यौगिक के एक मोल का निर्माण करते हैं तो एक मोल निर्माण के समय जितना भी ऊष्मा परिवर्तन होता है उसे संभवन ऊष्मा, निर्माण ऊष्मा या विचरण ऊष्मा कहते हैं। बहुत आसानी से आपके लिए यह डिफिनीशन याद हो जाएगी। तो heat of formation यानी संभवन ऊष्मा किसे कहते हैं, तो ध्यान रखना है निश्चित ताप पर किसी यौगिक के एक मोल के निर्माण में जितना ऊष्मा परिवर्तन होता है उसे संभवन ऊष्मा कहते हैं। जैसे HCl की जो संभवन ऊष्मा है वह माइनस बानवे दशमलव पाँच किलो जूल प्रति मोल है। मैं यहाँ पर HCl का निर्माण कर रहा हूँ। अपने को दो गैसें, एक हाइड्रोजन और दूसरी क्लोरीन की आवश्यकता है। मैंने क्लोरीन और हाइड्रोजन के अणुओं को लेकर के उनका सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में संयोग कराया, दोनों जुड़ करके HCl का निर्माण करते हैं। जब HCl का निर्माण होता है उस समय माइनस बानवे दशमलव पाँच किलो जूल प्रति मोल ऊष्मा परिवर्तन होता है। तो ध्यान रखना है कि किसी भी यौगिक के एक मोल का निर्माण करते समय जितना भी ऊष्मा परिवर्तन होता है उसे संभवन ऊष्मा, निर्माण ऊष्मा या विचरण ऊष्मा कहते हैं। इस लेक्चर में इतना ही। अगर आपको यह लेक्चर पसंद आया हो, संभवन ऊष्मा समझ में आ गई हो, तो कृपया करके कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए पॉइंट के साथ फिर उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए।